अच्छा जी, मोस्टली फ्रीलांसर्स का ये मसला होता है यार, प्रोफाइल बन गई, प्रपोजल हम भेज रहे हैं लेकिन क्लाइंट नहीं आ रहा, क्लाइंट नहीं आ रहा, क्लाइंट नहीं आ रहा। देखो 90% फ्रीलांसर्स क्या करते हैं, वो प्रोफाइल अनकम्प्लीट बनाते हैं, वो अपने एक्सपीरियंसेस नहीं सही तरह ऐड करते, वो अपने पोर्टफोलियो नहीं ऐड करते, वो अपने बायो नहीं अच्छी लिखते, उसके अलावा टेस्टिमोनियल्स नहीं लेते पास क्लाइंट से, वो कुछ भी नहीं करते और बस प्रपोजल भेजते हैं, वो भी कॉपी पेस्टेड प्रपोजल्स भेजते हैं और एट the end वो कहते हैं कि भाई क्लाइंट क्यों नहीं आ रहा। भाई क्लाइंट क्यों आएगा? क्लाइंट तो तब भी आएगा ना यार जब आप पूरी प्रोफाइल सही तरह से बनाओगे। तो प्रोफाइल आपकी बहुत इंपॉर्टेंट है यार, बहुत इंपॉर्टेंट है प्रोफाइल बनाना, और एक अच्छी प्रोफाइल बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो प्रोफाइल, एक अच्छी प्रोफाइल तब होती है जब आप हर चीज़ ऐड करते हो और अच्छी खासी ऐड करते हो। मतलब आपके पास सर्टिफिकेशन का ऑप्शन है तो आप अच्छी खासी सर्टिफिकेशन ऐड करो, आपके पास एक्सपीरियंस ऐड करने का ऑप्शन है तो चार पांच एक्सपीरियंसेस ऐड करो। अगर आपके एक्सपीरियंसेस नहीं भी हैं तो फिर भी ऐड करो। अगर आप ऐड नहीं करोगे, उसको खाली छोड़ोगे तो एट the end कोई क्लाइंट नहीं आएगा। तो हंड्रेड परसेंट प्रोफाइल होना बहुत ज़रूरी है। किस तरह हमें हंड्रेड परसेंट प्रोफाइल मिल जाएगी, हम किस तरह उसको डिज़ाइन करेंगे, वो मैं आपको इस वीडियो में आज कवर कर लूँगा कि आपकी प्रोफाइल के अंदर आपको कुछ भी नहीं आता, बिल्कुल बिगनर भी हो फिर भी आपकी प्रोफाइल हंड्रेड परसेंट कंप्लीट होनी चाहिए, ठीक है। कोई नहीं वेरीफाई करता कि आपके एक्सपीरियंसेस कहाँ के हैं, सर्टिफिकेशंस कहाँ की हैं, कोई नहीं देखता। आप लोगों ने ज़रूरी है, ज़रूरी है कि आप पूरी प्रोफाइल अपनी कंप्लीट बनाओ। अगर आप पूरी प्रोफाइल कंप्लीट नहीं बनाओगे तो एट the end client नहीं आएगा। मैं दोबारा दोबारा कह रहा हूँ आपको। तो भाई ये हमारे पास प्रोफाइल है, ठीक है। आप देखो इस प्रोफाइल के अंदर ना, ना टेस्टिमोनियल्स ऐड हुए हुए हैं, ना ही हमारे पास सर्टिफिकेशंस ऐड हुई हुई हैं। तो आपने सर्टिफिकेशंस भी लेनी है, टेस्टिमोनियल भी लेने हैं। टेस्टिमोनियल्स का मतलब क्या होता है? टेस्टिमोनियल्स का मतलब होता है कि आपके पास क्लाइंट्स का क्या एक्सपीरियंस ला आपके साथ, ठीक है। तो वो एक्सपीरियंस आप अपने पास क्लाइंट का इधर लिखते हो। इससे फ़ायदा क्या होता है? देखो फ्रीलांसिंग के अंदर आपको चाहिए सोशल प्रूफ, आपको चाहिए प्रूफ कि आप अच्छा काम करते हो। तो अच्छा काम करते हो किस तरह पता लगेगा कि यार एक बंदा एक अच्छा काम करता है और एक बंदा बुरा काम करता है? तो उसी केस में पता लगेगा ना कि वो जो बंदा अच्छा काम करता है उसके बारे में लोग एक अच्छी राय कायम करें, ठीक है। तो कैसे पता लगेगा? दूसरे लोग जब कहेंगे यार ये बंदा अच्छा है तो फिर क्लाइंट को तसल्ली होगी कि हाँ भाई सच में ये बंदा अच्छा काम करता है। तो जब दूसरे लोग कैसे कहेंगे? टेस्टिमोनियल्स के थ्रू। तो टेस्टिमोनियल्स हम भेजते हैं प्रीवियस क्लाइंट को एज अ प्रूफ कि भाई ये बंदा अच्छा काम करता है। तो हम क्या करेंगे, इसको प्लस को क्लिक करेंगे।
देखो यार, आप किसी बंदे से भी ले सकते हो, ये बंदा आपका पास क्लाइंट होना ज़रूरी बिल्कुल भी नहीं है। आप किसी भी बंदे को जाके कह सकते हो कि भाई काइंडली आप मुझे टेस्टिमोनियल दे दो, लेकिन उस बंदे के लिए एक चीज़ मस्ट होना ज़रूरी है, वो बंदा LinkedIn पे होना मस्ट है। अगर वो बंदा LinkedIn पे नहीं है तो वो बंदा आपको टेस्टिमोनियल्स नहीं दे सकता, ठीक है। आपने फर्स्ट नेम लिखना है, उस बंदे का पहला नाम क्या है। आप नॉर्मली क्या करो, आप अपनी LinkedIn बनाओ, LinkedIn बना के उधर जिसको भी कनेक्शन भेज रहे हो ना उसको एक मैसेज भेजो कि यार मुझे ना टेस्टिमोनियल चाहिए upwork के ऊपर, काइंडली आप मुझे अपनी ईमेल दे दें और आप मुझे अपने LinkedIn का आईडी दे दें, LinkedIn का लिंक दे दें। तो वो ये दो चीज़ें दे देगा और आप वो पूछेगा हाँ भी क्या टेस्टिमोनियल चाहिए, आप बता दोगे कि लिखना यार Ali is a great person to work with and I have a lot, I have a lot to learn from Ali, इस तरह करके अच्छी सी डिस्क्रिप्शन बना के उसको भेज देना और वो आपको टेस्टिमोनियल भेज देगा। तो जिस तरह जैसे ही वो टेस्टिमोनियल भेजेगा तो विद इन वन डे Upwork उसको रिव्यू करेगा या तो वो उसको अप्रूव कर देगा, वो रिजेक्ट कर देगा। तो इस तरह आप टेस्टिमोनियल ले सकते हो उन बंदों से जो कि आपका पा-, आपके पास क्लाइंट्स नहीं भी हैं, आपको एज अ सोशल प्रूफ आपको चाहिए वो टेस्टिमोनियल, वो ज़रूरी है। तो फर्स्ट नेम लिख लिया, लास्ट नेम लिख लिया, ईमेल एड्रेस उनका लिख लेना जिसके ऊपर टेस्टिमोनियल रिक्वेस्ट जाएगी, और LinkedIn प्रोफाइल लिख देना। और यहाँ पे लिखने के लिए कुछ कोई ज़रूरत नहीं है, बस ये रिक्वेस्ट को क्लिक कर देना और रिक्वेस्ट चली जाएगी उनको टेस्टिमोनियल की। ये सिंपल स्टेप है टेस्टिमोनियल भेजने का। I hope कि आपको समझ आ गई होगी। अच्छा, टेस्टिमोनियल तो हमारा आ गया। अब टेस्टिमोनियल्स की मैक्सिमम कितनी लिमिट है? मैक्सिमम आप ले सकते हो 20 टेस्टिमोनियल्स। कितने ले सकते हो? 20 टेस्टिमोनियल्स, मतलब 20 प्रीवियस क्लाइंट्स के रिव्यूज़ आप ले सकते हो। तो आप किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हो? तो 20 के 20 ले लो, आप 20 के 20 लोगों से मैसेज कर लो, 20 नहीं रिप्लाई करेंगे तो 50 को मैसेज कर लो, ठीक है। एक दिन में ना सब कुछ कर लेना, आहिस्ता आहिस्ता करना, आहिस्ता आहिस्ता 4-5 दिन के पीरियड ऑफ टाइम के अंदर 5-6 टेस्टिमोनियल्स मंगवा लिए तो विद इन अ वीक आपके सारे अप्रूव हो जाएंगे। अब आ जाओ नीचे सर्टिफिकेशन के ऊपर। देखो सर्टिफिकेशन दो तरह की होती हैं, एक Upwork की वेरीफाई करता है खुद, एक होती है कस्टम सर्टिफिकेशन। इधर ऑप्शन होगा, अगर आप कुछ भी लिखते हो, अब लेट से मैं ग्राफिक डिज़ाइनर हूँ तो इधर आएगा ऐड आ कस्टम सर्टिफिकेशन, तो आप अपनी मर्जी से सर्टिफिकेशन इसमें ऐड कर सकते हो। कोई भी आपकी सर्टिफिकेशन है, उन्होंने कोई अप्रूव नहीं करना, उन्होंने कोई नहीं देखना, आपने बस ऐड आ कस्टम सर्टिफिकेशन को क्लिक करना है और पूछेगा भाई डिस्क्रिप्शन क्या थी। मैंने कहा भाई मैं फ़ोटोशॉप एक्सपर्ट हूँ, फ़ोटोशॉप एक्सपर्ट, ठीक है। उसके अलावा मैंने कहा प्रोवाइडर कौन है, प्रोवाइडर जी कोई भी है ऐसी बता दो। आप लिख दो कि द मार्केटर्स या फिर कुछ भी लिख दो यार, द मार्केटर्स प्रोवाइडर है और ये मैंने सर्टिफिकेशन की थी। इशू डेट क्या है जनाब, इशू डेट जनाब ये कर लो जी, चलो जी ये इशू डेट है। और एट the end आपने डिस्क्रिप्शन लिख देनी है, I had mastered Adobe Photoshop in this certification from the institute. Simple simple, ये बन गई हमारी सर्टिफिकेशन, ठीक है। आपने इसको क्लिक कर देना है ऐड सर्टिफिकेशन पे, तो सर्टिफिकेशन ऐड हो जाएगी। इतना आसान है सर्टिफिकेशन ऐड करना। तो सर्टिफिकेशन भी ऐड कर लो, टेस्टिमोनियल्स भी ऐड कर लो, क्योंकि आपकी प्रोफाइल हंड्रेड परसेंट कंप्लीट होनी चाहिए। अगर नहीं होगी एट the end client नहीं आएगा। खाली प्रोफाइल नहीं होनी चाहिए, खाली प्रोफाइल नहीं होनी चाहिए, मैं बार बार कह रहा हूँ। अच्छा, उसके बाद एम्प्लॉयमेंट हिस्ट्री। एम्प्लॉयमेंट हिस्ट्री क्या है? एम्प्लॉयमेंट हिस्ट्री भी आपने भर देनी है, भर देनी है, बस लिख दो, जो भी लिख दो, लेकिन लिख दो। लिखना है अपनी फील्ड से रेलिवेंट। अगर आप कंटेंट राइटर हो तो तीन से चार, चार पाँच सालों का अपने एक्सपीरियंस शो करना है इधर। अगर अगर आप एक्सपीरियंस शो नहीं करोगे तीन से पाँच सालों का, तीन से चार सालों का, तो एट the end कोई भी क्लाइंट आप पे ट्रस्ट नहीं करेगा, कोई भी क्लाइंट ट्रस्ट नहीं करेगा। एक्सपीरियंसेस भी ऐड कर लो और अदर एक्सपीरियंसेस भी ऐड करो। देखो मैंने कितने ज़्यादा ऐड किए हैं, ईबे अमेजॉन लिस्टिंग एक्सपर्ट। इसी तरह थोड़ा सा लिख दो कि मैंने क्या काम किया था, आप एक्सप्लेन कर दो, आप एक्सप्लेन कर दो, थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दो कि यार कि लेट से आप इसमें क्या लिखते हो। अगर बंदा कंफ्यूज होता है यार मुझे नहीं समझ आ रही मैं एक्सपीरियंस में क्या लिखूं, ये लिख दो कि मैं लेट से लेट से एग्जांपल लेते हैं, कंटेंट राइटिंग कर लेते हैं। अब कंटेंट राइटिंग के अंदर आपने सोचना है कि यार मैंने किस फील्ड में काम किया था, तो आप उस फील्ड के एक्सप्लेन कर दो कि यार मैंने आ, मैंने काम किया था टेक फील्ड के अंदर, और टेक फील्ड के अंदर मैंने आईफोन के ऊपर आर्टिकल लिखे थे, आईफोन थर्टीन प्रो मैक्स नया आ रहा है उसके ऊपर आर्टिकल लिखे थे मैंने, एप्पल पे लिखे थे, उसके बाद मैकबुक पे लिखे थे मैंने, सैमसंग पे लिखे थे। ये आपने एक्सप्लेन कर दिया, बस एक्सप्लेन करना है बस, और कुछ नहीं करना। अब लेट से आपने लोगो बनाया तो आपने कहा कि यार मैंने इस इस कंपनी के लोगो बनाए थे, बस बात खत्म। इतनी सी आपने डिस्क्रिप्शन लिख लेनी है एक्सपीरियंसेस के अंदर। उसी तरह आपने अदर एक्सपीरियंसेस में लिख लेना है कि अगर लेट से आपने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड आता है वो भी लिख दो, एक्सेल आता है वो भी लिख दो, कहते मैंने किसी कंपनी में एक्सेल काम किया था, ठीक है। उसके अलावा आपने कोई वेब डिजाइनिंग कोई प्रोजेक्ट पकड़ा है तो वो लिख दो, कैनवा आता है तो वो भी लिख दो, सही है। कैनवा तो तुम लोग तुम लोगों को वैसे मैंने कह दी कि यार सीख लो, तो ये हमने लिख लेना है अपने टेस्टिमोनियल्स के अंदर, अपनी सर्टिफिकेशंस के अंदर। एम्प्लॉयमेंट हिस्ट्री भी समझ आ गई आपको, अदर एक्सपीरियंस भी क्लियर हो गया। अच्छा, ये प्रोजेक्ट कैटलॉग क्या होता है? देखो यार प्रोजेक्ट कैटलॉग क्या होता है। प्रोजेक्ट कैटलॉग बड़े मज़े की चीज़ है। इसके अंदर आपने क्या करना है, इसके अंदर जिस तरह फाइवर पे एक गिग नहीं होती, मैंने बताया था फाइवर पे एक गिग होती है, उसी तरह upwork के ऊपर एक प्रोजेक्ट कैटलॉग होता है। प्रोजेक्ट कैटलॉग का मतलब है कि आप गिग बना रहे हो upwork के ऊपर अपनी, ठीक है। आपने upwork के ऊपर अपनी दुकान खोल ली। अब ये आप पे डिपेंड करता है कि आप अपनी दुकान किस तरह खोलते हो, कौन से स्किल के ऊपर खोलते हो, ये टोटली टोटली आप पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो आपने इसके ऊपर जाना है और इसके अंदर फाइंड आउट करना है कि आपने इस पे भी ट्वेंटी गिग्स की लिमिट है, ट्वेंटी प्रोजेक्ट कैटलॉग की लिमिट है। जितने ज़्यादा आप बनाओगे उतने ज़्यादा चांसेस हैं क्लाइंट आने के, उतने ज़्यादा चांसेस हैं। तो आप रिसर्च कर लो कि आपने कौन कौन से स्किल्स हैं, कौन कौन सी आप स्किल्स की गिग बना सकते हो। तो आपको रिसर्च कैसे करनी है वो मैं फाइवर के मॉड्यूल में समझाऊंगा कि फाइवर से रिलेटेड रिसर्च कैसे करनी है।
ये प्रोजेक्ट कैटलॉग और फाइबर की गिग बिल्कुल सेम है, डिटो सेम है। तो आपको एक चीज़ समझ आ गई तो आप उसी चीज़ को इसके ऊपर अप्लाई करके यस करा सकते हो, ठीक है। अच्छा, प्रोजेक्ट कैटलॉग भी ऐड हो गया। अब आ जाते हो पोर्टफोलियो के अंदर। पोर्टफोलियो हमने क्या ऐड करना है और पोर्टफोलियो किस तरह ऐड करना है वो मैं बताता हूँ, अभी बताता हूँ, रुको ज़रा एक मिनट ज़रा। देखो यार, ये हमारे पास एक प्रोफाइल है, इसका पोर्टफोलियो मैंने किस तरह ऐड किया हुआ है। देखो, जब अब भी आप पोर्टफोलियो ऐड करोगे ना, इधर प्लस के आइकन को क्लिक करोगे तो आपके पास ऑप्शन होगी, ठीक है। ये हमारे पास एक ऑप्शन आ गई है। अब आपने प्रोजेक्ट टाइटल लिखना है। पोर्टफोलियो का मतलब क्या होता है मैं आपको समझाता हूँ। पोर्टफोलियो का मतलब होता है कि आपने कोई पास्ट में काम किया हुआ है तो उसको एक्सप्लेन करो, या आपने कोई पास्ट में प्रोजेक्ट किया हुआ है इस फील्ड से रेलिवेंट तो उसको एक्सप्लेन करो, ठीक है। तो पोर्टफोलियो आपने इसमें इस तरह ऐड करना है कि आपने टाइटल लिखना है कि यार मैंने पास्ट में कोई वेबसाइट बनाई थी, मैंने पास्ट में कोई कंटेंट राइटिंग की थी, मैंने पास्ट में कुछ किया था, ठीक है। तो आप क्या करो, अगर तो आपके पास पास्ट एक्सपीरियंस नहीं है तो आप एक स्क्रीनशॉट पकड़ो, ठीक है। अब लेट से मैं कंटेंट राइटर हूँ, या सॉरी कंटेंट राइटिंग छोड़ो, मैं Facebook एड एक्सपर्ट हूँ, ठीक है। मेरे पास पास्ट एक्सपीरियंस नहीं है, मैं जाऊँगा गूगल पर सर्च करूँगा Facebook एड्स केस स्टडी। क्या सर्च करूँगा? लो जी, मैंने सर्च किया Facebook एड्स केस स्टडीज़, ठीक है। अब केस स्टडी का मतलब यही है कि भाई कि कोई पीछे क्लाइंट आया था, कोई किसी बंदे की केस स्टडी है, पूरा क्लाइंट का उसने समझाया हुआ कि कोई क्लाइंट आया था और क्लाइंट का मैंने इस तरह काम किया था, ये इसका स्क्रीनशॉट है, ये उसका बिजनेस था। तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे आऊँगा और यहाँ पे, अच्छा यहाँ पे हम इसको यूज़ करके ना स्क्रीनशॉट्स यूज़ करके इस केस स्टडी को कॉपी कर लेंगे। अब ये देखो, ये हमारे पास एक स्क्रीनशॉट आ गया, इसको मैं सेव कर लूँगा इमेज को, या फिर सेव इमेज कर लेते हैं। इसको मैंने सेव कर लिया। अब इसी इमेज को मैं यूज़ करके ये सारा मैं आहिस्ता आहिस्ता पढ़ूंगा और इसके अंदर ऊपर ऊपर मोटी मोटी सी बातें ना, मोटी मोटी सी बातें हम एक्सप्लेन कर देंगे किसके अंदर, इसके अंदर, ठीक है। इधर हम लिख देंगे कि यार कौन सा बिजनेस था, इधर लिखा होगा लाइक ऑन मी शो, कौन सा बिजनेस है भाई ये, न्यूज़पेपर, ठीक है, एडवर्टाइजमेंट। अच्छा एक मिनट रुको ज़रा, lesson number one but it is or should be roadblock for virtual and business. Mm.
यार जो भी जो भी बिज़नेस है छोड़ो, कोई मसला नहीं। बफर था बिज़नेस, ठीक है, ठीक है, बफर का बिज़नेस था। बफर एक और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, उसका बिज़नेस था ये। तो उधर हमने इसको यूज़ किया कि हम लिखेंगे बफर बिज़नेस, ठीक है। आपने बता दिया बफर में आपने काम किया, आपने इधर सेलेक्ट कर लिया टेम्पलेट, आपने सेलेक्ट करना है जो सा मर्जी टेम्पलेट। मैं तो गैलरी यूज़ करता हूँ क्योंकि वो आसान है ऐड करना, तो मैं गो टू एड डिटेल्स को क्लिक करता हूँ। ये मैंने सेलेक्ट कर लिया और एट the end मैंने इसके अंदर कोई भी फाइल ऐड कर दी है। ये देखो मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करके ये फाइल मैंने ऐड कर दी, लेकिन ये मेरी प्रोफाइल इमेज नहीं होगी, ठीक है। इधर सामने ये स्क्रीनशॉट शो हो रहा होगा, तो इससे अच्छा ये है कि आप कैनवा पे ना एक प्यारा सा इमेज बनाओ, प्यारा सा इमेज बनाओ और उसको ना set as a project cover करो। जैसे मैंने ऐड किए हैं ना प्यारे प्यारे इमेजेस, अमेजोन एड्स, इस तरह करके, इस तरह करके प्यारा सा इमेज बना के उसको कवर पे डालना ताकि लोग अट्रैक्ट हों, क्लिक करें। अट्रैक्ट होंगे, क्लिक करेंगे तो एट the end वो आपका पोर्टफोलियो खोल के देखेंगे। अगर आप इसी तरह स्क्रीनशॉट्स अटैच करोगे और यहाँ पे आपने अपना सारा एक्सप्लेन कर देना, यहाँ से ना जो समझ आए ना, कोई भी केस स्टडी उठा लो किसी भी फील्ड से रेलिवेंट जो आपकी फील्ड है, तो उसी केस स्टडी को एक्सप्लेन करके अपने अल्फाज के अंदर लिख देना प्रोजेक्ट डिस्क्रिप्शन के अंदर, प्रोजेक्ट यूआरएल को मिस करा देना, गो टू प्रीव्यू करोगे तो फिर एट the end वो अप्रूव हो जाएगा, आप पोर्टफोलियो ऐड कर सकते हो। इतना आसान है, ठीक है। पोर्टफोलियो आपने ऐड कर दिया, पोर्टफोलियो आप ऐड करोगे तो एट the end आपकी प्रोफाइल भी तैयार हो जाएगी। और पोर्टफोलियो ऐड करने के बाद आपके पास एक ही चीज़ रह जाएगी जो कि होगी, देखो इसका टेस्टिमोनियल्स लिए हुए, तो टेस्टिमोनियल्स आप इस तरह ले सकते हो, ठीक है। ये लड़का नुमान है और इसके हमने टेस्टिमोनियल्स लिए थे, तो ये आप इसी तरह टेस्टिमोनियल्स भी ले सकते हो, उसका कोई मसला नहीं होता टेस्टिमोनियल्स लेने का। देखो सर्टिफिकेशन, जब आप कस्टम सर्टिफिकेशन अपनी ऐड करते हो तो इस तरह शो हो रही होती है, और एम्प्लॉयमेंट हिस्ट्री भी आपने इसी तरह लिख दी जिस तरह लिखी हुई है। देखो एक्सप्लेन किया हुआ है हमने पॉइंट्स के अंदर कि मैंने किस तरह किसी बंदे का काम किया था। ये देखो कितनी सिंपल सिंपल हमने बनाई हुई है। ये तो हो गया हमारे पास एफ बी ए पी एल पूरा का पूरा हमने प्रोफाइल बना ली। अब प्रोफाइल के अंदर ये हमने किस तरह लिखना है और कहाँ लिखना है ये हम देख लेते हैं। ये हम, मैं बताता हूँ कि किस तरह लिखते हैं। देखो हमारी नीश क्या है, पहले तो हमने नीश सोच ली है। लेट से हमारी नीश है प्रोडक्ट रिसर्च, ठीक है। लेट से हमारी नीश है ग्राफिक डिज़ाइनिंग, चलो हम ग्राफिक डिज़ाइनिंग चूज़ कर लेते हैं। तो यहीं पे हमने सर्च किया ग्राफिक डिज़ाइनिंग। देखो अब यहाँ पे नीचे तीन ऑप्शंस आ रहे हैं, हायर प्रोफेशनल्स एंड एजेंसीज, मतलब कि आप उन लोगों को हायर करो जो कि एजेंसीज हैं, ठीक है। इस इधर वो लोग आएंगे जो कि फ्रीलांसर्स हैं। यहाँ पे वो प्रोजेक्ट्स आएंगे जिस तरह फाइवर की गिग है, सेकंड ऑप्शन गिग वाला है, और थर्ड ऑप्शन है जॉब्स। वो जॉब जो कि ग्राफिक डिज़ाइनिंग से रेलिवेंट है वो शो होंगी। तो हमें ये नहीं चाहिए ना, हमें प्रोजेक्ट्स देखते हैं, हमने फ्रीलांसर्स की प्रोफाइल देखनी है जो कि ग्राफिक डिज़ाइनर्स हैं, और हमने उन्हीं की प्रोफाइल कॉपी कर लेनी है, उन्हीं की प्रोफाइल हमने कॉपी करनी है। ये हमारे अगले पेज से उनकी प्रोफाइल खुल गई है।
और हम देखते हैं उन्होंने डिस्क्रिप्शन में क्या लिखा हुआ है, उसी तरीके से हम अपनी डिस्क्रिप्शन भी लिख लेंगे। अब ये देखो फिलीपींस में बंदा है और इसने अपनी प्रोफाइल में क्या लिखा हुआ है, देखो इतना आसान सा, इतना छोटा सा लिखा हुआ है। I pride myself working on high quality, आप भी sir pride myself working on high quality, copy paste ना करना, अपने अल्फाज में लिखना है। इसके अलावा अगर इसकी नहीं पसंद आती तो कोई और ढूंढ लो यार। उसके अलावा ये देख लो ना, ये बंदा यूनाइटेड स्टेट का, ये देखो यार इतना सा लिखा हुआ है, ये भी लिखा हुआ है इस लड़के ने, इसको छोड़ो, इस तरह इतना नहीं छोटा लिखना अच्छी बात नहीं होती। इसको चेक कर लेते हैं। ये देखो अब देखो इससे छोटी सी डिस्क्रिप्शन लिखनी है, इतनी कोई लंबी चौड़ी डिस्क्रिप्शन नहीं लिखनी है आपने, जितनी लंबी चौड़ी डिस्क्रिप्शन होगी इतनी अजीब लगेगी, ठीक है। छोटी सी डिस्क्रिप्शन लिखनी है, अपने फील्ड से रेलिवेंट अपने एक्सपर्ट्स देख लो और उनकी डिस्क्रिप्शन देखो और उन्हीं तरह की डिस्क्रिप्शन आप बना के अपनी डिस्क्रिप्शन भी डाल दो। इतना आसान है, इतना मुश्किल नहीं है, ठीक है। तो आपने डिस्क्रिप्शन ऐड कर ली, सब कुछ ऐड कर लिया, हंड्रेड परसेंट प्रोफाइल कंप्लीट हो गई। प्रोफाइल कंप्लीट करने के बाद आपके पास एक ऑप्शन रह जाता है कि आपको क्लाइंट कहाँ से आएंगे। जब आप प्रपोजल सबमिट करोगे, जॉब आएगी, प्रपोजल सबमिट करोगे, प्रपोजल क्लाइंट खुश होगा आपसे, खुश होगा तो एट the end वो आपको हायर कर लेगा। तो आज के लिए वीडियो में बस इतना ही था, इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।